कि नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगा नए या पुराने गाने कैसे डाउनलोड किया जाता है इसके लिए आपको जादा कुछ करना नहीं पढ़ेगा पहुत ही आशानी से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं इसके लिए आपको यूसी ब्रॉजर एक खुलना पड़ेगा यह रहा आपका यूशु ब्रोजर यहां उपर लिखने को अप्सवन होता है आप यहां लिखना पड़ेगा आपको इस्टा-mp3.com यह लिखना पड़ेगा इस्टा-mp3.com जहां आप यह लिखते हैं तो यह तुरंथ ही इस तरह आ जाएगा और आप यहां इस तरह देख लिजिए इसमें क्या लिखा है mp3 music download mp3 download यह लिखा है इसे आपको open कर देना है यहां open करते ही आपको option मिल जाता है गाना सुच करने का अब कोई भी गाना अगर आप लिखते हैं तो इसमें तुरंद डाउनलोड हो जाएगा जैसे कि आपको कोईल से तेरी भूली तो को यह रिखते हैं कोईल से यह आजाता है यह आप इसिए open कर लिजिए कोई भी गाना नया च्थल्च नंब कर सकते हैं इसमें पना देख सकते हैं अगर आप यह चालू कर देए अगर आपको दो आपसर मिलता है download का और फ्लेश अगर आपको चाहत हैं सुनना जाते हैं गाना तो आप निंहां से दुन भी सकते हैं लेकर अ फ़सका है इसमें आप दभाद दीजिए दिए अटिक अगर अगर आपको सुनना है तो डाउनलोड का यह बटन चाहिए प्लेगा सुन सकते हैं इसके बद आप में डाउनलोड का तो आप डाउनलोड करना चाहते हैं रसके बास करते हैं लोट किसे बाद दाउनलोड के दभाई यहां सबसे निचे दो डाउनलोड करने के लिए श्राट हो जाता है और आपको देखना है डाउन लोड हो रहा है तो इसमें आप डाउन लोड वाले जाई दिया जाती है इसमें उस्छी मिनुट में आपका यह डाउन लोड हो जाएगा यहां दोस्तों देख रहे हैं बहुत ही स्पीड में डाउनलोड हो रहा है सबसे बड़ी खासियत कि बहुत ही जल्दी यह डाउनलोड हो जाता कोई भी गाना इसमें ज़्यादा देर नहीं लेखता है तो यह देखिए गाना डाउनलोड हो चुका है अब आपके लिस्ट में प्ले लिस्ट में यह जूट चुका होगा तो अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर करें धरने बाद गुस्तों मेरा वीडियो देखने लिए बहुत बहुत धरने बाद